हेलो दोस्तो, KTM के तरफ से इंडिया में KTM 790 Adventure को बहुत ज़्याद लॉंच किया जाने वाला है इसके कुछ डिटेल्स आउट हुए जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जैसा कि यह कब लॉंच होगी, प्राइच क्या होगा, फीचर क्या क्या मिलने वाले हैं तो ज़्यादा बाकवास ना करते हुए सिधे पॉइंट पर आते हैं मेरा नाम रजत है और आप देख रहे हैं Ride With Bike रजत यूटूब चैनल पहले ऐसा न्यूज था कि KTM 790 Adventure को 2020 के end तक launch कर दिया जाएगा बट कुछ रिजन के वज़े से KTM ने इसे last year launch नहीं किया था जिसमें से एक main reason था COVID का बट finally अब यह launch के करीब आ चुकी है KTM 790 Adventure के first unit को इंडिया में देखा गया है KTM 790 का जो बजाज का manufacturing plant है चकान में देखा गया है जो पूने के पास में पढ़ता है आप image में भी देखे KTM 790 Adventure बाइक है उसके पीछे डोमिनार के भी बाइक खड़ी है तो यह तो confirm हो गया है कि यह बजाज के manufacturing जो प्लाइक है आप इसको इसपाइसोट वहीं से निकल के सामने आ रहे है सोसल मीडिया पर अभी KTM 790 Adventure के खुब चर्चे भी हो रहे है क्योंकि इंडिया में Adventure का क्रेज दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है लोग कहीं न कहीं Adventure बाइक को खरीदना पसंद कर रहे है प्रेफरेंस कर रहे है Adventure बाइक को लेने का जैसा कि इंडियान मार्केट में KTM के सिफ दो ही Adventure बाइक फिलाल मौझूद है एक तो हो जाता है 250 Adventure और जो सेकेंड है वो है 390 Adventure इससे उपर Adventure बाइक के इंडियान मार्केट में नहीं है बट KTM के पास 390 Adventure से बड़े CC का कोई Adventure बाइक अभी मौझूद नहीं है बट अब इस लाइन अप में भी KTM 790 Adventure मौझूद हो रही है जिससे अब KTM को भी अच्छा-कासा फाइदा होने वाला इस बाइक में 799 CC का परलर टुइन लिक्विट कूल वाला इंजन दिया गया है वहीं अगर इसके पावर के बाद करें तो KTM 790 Adventure में 94 BHP का पावर मिल जाता है वहीं टोर्क के बाद करें तो 88 Nm का टोर्क मिल जाता है साथ इस बाइक में आपको 6-speed gearbox भी देखने को मिलता है फ्रेंट में WP Apex का 43 mm का UHD फोर्क दिया गया है रियर में monosok अब्ज़र को लगाया गया है तो यह हो गया आपके suspension इस बाइक में जो suspension का travel है वह 200 mm मिलता है जो की काफी अच्छा है मतलब जो suspension का अंदर जो spring type का होता है वह 200 mm तक up and down होगा जिससे कोई भी जर्क आसानी से observe कर लेगा और जो बाइक पे बेठे rider है उसको जर्क बहुत कम महसूस होता है जो की adventure के लिए काफी अच्छा travel suspension दिया गया है KTM 790 Adventure में जो headlamp है वो V-shaped split headlamp दिया गया है साथ इस बाइक में आपको 5 inch का fully digital TFT instrument console देखने को मिल जाता है वहीं इसके fuel tank आप देखे तो sharp look दिया गया है fuel tank का KTM का जो signature paint scheme है orange वो आपको इस बाइक में भी देखने को मिल रहा है और जो spy shot सामने निकल का आ रहा है उसमें कुछ चीजे missing है फिलाल इसमें देखने को नहीं मिल रहा है एक तो है कि rear view mirror आपको देखिए spy image जो निकल का सामने आया है उसमें rear view mirror देखने को नहीं मिल रहा है और जो second है वो है wind screen wind screen भी इसमें missing है तो ये दो चीजे फिलाल इसमें missing है जब ये launch होगी उस time ये इसमें देखने को मिल जाएगा या हो सकता है इससे पहले कोई image spy image निकल का सामने आता है तो उसमें भी ये सायद देखने को बाद मिल जाए बट इतना तो तहए कि 790 Adventure एक premium segment की बड़े CC की bike है तो इतना तो है कि इसका जो wind screen है वो थोड़ा लंबा होने वाला है थोड़ा quality wise अच्छा होने वाला है और ज्यादा feature के बारे हम बात करें तो all LED lighting का setup देखने को मिल जाएगा साथ ही इसमें cornering control, off-road ABS switchable होगा जिसे आप ABS को on-off कर सकते है अपने हिसाब से और साथ इसमें multi riding mode भी देखने को मिल जाएगा जैसे street, rain, off-road एंड उमीद यह भी लगा जा रहा कि इसमें relay mode भी दिया जाएगा जो रेट वएगरा में होता है उसमें भी यह अच्छा सब performance कर पा है और साथ ही इस bike में आपको sensitive traction control भी देखने को मिल जाएगा और भी काफी सारे future देखने को मिल सकता है तो फिलाल यही सारा कुछ update मिल रहा है आगे कुछ भी update होता है तो मैं वीडियो बना के upload कर दूँगा या फिर आपको instagram पे update कर दूँगा तो आप मुझे कोशिस करें कि instagram पे follow कर ले उमिद यह लगा जा रहा कि इसका एक सो रूम जो प्राइज हो दस लाख एक सो रूम होने वाला है तो यह हो गया इसका प्राइजिंग की बाद करें तो यह बाइक कुछ हफ्तों में लॉंच हो सकती है आप मानके चलिए कि इस जुलाइक के एंड टक लॉंच हो जाएगी या अगस्त तक पक्का यह बाइक आपको लॉंच होते हुए इंडियन मार्केट में दिख जाए ऐसे ही बाइक रिल्टेट के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलिए मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए राइड विद बाइक अगा